जहिन साथियो आज हम आप सभी को इस वीडियो में बताने वाला हूं कि SSB ट्रेट्समें 1522 पोस्टों को लेकर एक बड़ी अपडेट है जो कि मैं आप सब को इस वीडियो में देने वाला हूं और साथी में ड्राइबर वालों का स्किल टेस्ट मतलब कि यहाँ पर ड्राइव आपका कब होगा एक्जाम के जिस्ट बाद होगा या फिर लास्ट में होगा यह सारी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा इसलिए आप सभी वीडियो कंपेड देखें क्योंकि यह वीडियो आप सब के लिए काफी ज़रा कॉंप्लिकेटर रहने वाले ती कि तो भी आपको इसका इुख रहने चाहिए और ड्रायविग आप सब को आईगा तभी आप सभी यहां पर क्वाली पार पाओगे तो आपको क्या लेकर आपको यहां पर बात करेंगे बात करेंगे लोडित बहुत सारे फॉर्म आवेदन हुए हैं बहुत सारे बच्चे यहां पर फिजिकल भी पास कर लिए हैं अब वेटनरी की बात यहां पर यह आके फस्ती है क्या वेटनरी में एक्सपीरियन्स सर्टिफिकेट लगेगा या फिर नहीं लगेगा तो रेखें मेरे दोस्त अगर यह बहुत ही ज़ुदी है इसे आप अपने दिमाग में नोट कर लेना एक्सपीरियन्स सर्टिफिकेट नहीं मागा जाएगा लेकिन आपका ट्रेट ट्रेश्ट होगा और ट्रेटर्स में बाहर बहुत सारे बच्चे यहां पर बाहर होने वाले हैं वेटनरी के ट्रेट ट् अंदर आप सभी देखिएगा अगर कहीं भी आपको एनिमल होस्पिटल दिख जाए तो आप सभी दो महीने वहां रह लीजिए आपको थोड़ा बहुत नौलेज वहां से मिल जाएगा और आप सभी स्टेट्रेस को क्वालिफाई कर जाएंगे ठीक है जो जानवार होते हैं अब उनके हास्पिटल जो होते हैं वहां से आप सभी कुछ जानकारी लेना है तब याप सभी आपस कर सकते हो ट्रिक है वहीं बात करें और ड्राइबर ड्राइबर वालों को यहाँ पर ड्राइबिंग लाइसेंस लगने वाला है ठीक है और यहाँ पर बात करें बाकी जितने भी ट्रेड हैं कुक हो गया कॉपदर हो गया अधरवाइस जितने भी ट्रेड हैं सभी ट्रेडों का यहाँ पर एक्सपीरेंस सेटिफि द्राइबंग करवाएंगे आपको यहां पर थोड़ी बहुत होनी चाहिए अब यहां पर बात आती है कि पलंबर को लेकर आप सभी सब्सक्राइब पर आपको बता दें आप अगर आपके पास i.d. तो आपका से ज्रूर आपको बात करें के आपसे सवाल पूछेंगे वहां पर दो पर नए चोण कर आप हम बात पर पर सकते हैं कितना भी हाऊ सकता है अगर आपने कैसे कैसे हुआ था मुझे बता जो तर नहीं पड़ेगी ठीक है अगर अगर आपने दर्जी में अर्ट में आना चाहिए तब ये आप यहापके आता ऊपना से उक्हाने प्रदेश पूलिस में कोंस्टेबल की तो आप सब के लिए बेस्ट निकल के आचुकी है जो की चक्षू पब्लिकेशन की यहां पर आपके त्यारी को और ज्यादा मजबूत बना सकती है क्योंकि 2023 में जो नई भरती आने वाली है उसी के लिए यहां पर बुक निकाल चुका है चक्षू पब्लिकेशन की जो की आपके एक्जाम के लिए काफी ज़्यादा हेल्पूल रहने वाली है यहां पर बात करे अगर आप सभी आपने त्यारी को बहुत ही यहां पर बना सकते हैं अगर सभी इस समय मार्केट में भी और बम से पर्चेंश कर सकते हैं मैं आपसे कुछ भी पूछ सकते हैं और कॉक की वीडियो मैंने और बना दी है चैनल पर तीक है आप सभी चैनल पर जाएंगे ढूड़ेंगे नहीं मिलेगा इसलिए मैं आप सब को इस वीडियो के डिस्करशन में उसका लिंक दे दूँगा आप सभी जाकर कुख का ट्रेक्टिस्ट का वीडियो देख लीजिए अगर आसे वीडियो को देख ल लेकिन आपको घर पर रोटी वेलना आना चाहिए रोटी आप सब को यहां पर पास कर देख लेगा अगर आपको यहां पर कपड़े धुलना आना चाहिए और इसकी वीडियो मैंने और चैनल पर देख सकते हो आपको कपड़े धुलने से काम नहीं चलेगा वासर मैं में मेल फिमेल दोनों अपलाई किया ठीक है वही बात करें क्या है आपसे क्लीनर के नाम पूछेंगे ठीक है आपको क्लीनर का नाम बताना है कौन-कौन से प्रोड़क्ट यहां पर सफाई के लिए यूज होता है और और साथ ही अगर बात करें तो इसके उपलच में आपसे लाटिंग बात्रूम यह वायरा भी साफ करवा सकते हैं ठीक है तो इनका दोनों का होगा वहीं बात करें वेटर करता है यहां पर नॉर्मिली ट्रेट्स होगा अगर आपने इन ट्रेडों में से किसी भी ट्रेड में फर्म को अपलाई किया है और साथ ही अगर आपको बता दें कि अब आपके जो एक्जाम है वह यहां पर जुलाई में होने के करीब 99% चांस बन चु बात करें तो अगस्त सितंबर तक आपको जारी कर दिये जाएगा और उसके बाद करीब सितंबर में ही मान सकते हैं आपका ट्रेस्ट भी यह पर हो सकता है तरेट को आपको नजार अंदाज नहीं करना आ तो आपको विशेज़ फोकस करना है क्योंकि आपने रुनिंग पास कर लिया है पेपर पास करनेंगे और एक तेस्ट में अगर आपको बहुत ही प्रावल्leम इसाफें देखने को मिल सकता है बहुत ही golden chance है क्योंकि प्राणी भरती है कहीं कहीं सारे बच्चे सेलेक्ट हो जुके हैं आप ही बच्चे और जो की SSB 1522 पोश्टों में आपका सेलेक्शन होना है आप तया है तो आप सभी थोड़ी तैयारी कर लिजिए और आप सभी return exam पर विशेज फोकुस करिएगा क्यों कि आप सभी return exam में जो number पाया रहेंगे उसी के base पर आपकी final cut-off भी तैयर की जाएगी तो return exam में आपको बहुत मेहनत करना है तभी आप सभी इस exam को qualify कर सकते हैं पिलाल मैंने आपको सारी जानकाई दे दी है अगर आपके अंतर कोई भी सवाल चल रहे हैं तो आप सभी comment कर सक तब दक लिए जय हिंद है